Hello students, how are you? बच्चों, आज hindi की कक्षा में आपका स्वागत है। सभी बच्चे अपनी उत्थान hindi व्याकरण, रफ कॉपी और पेंसिल लेकर बैठ जाएं और ध्यानपूर्वक आज का सेशन अटेंड करें। बच्चों, आज हमारा पढ़ने का विषय है कारक, जिसे हम प्रसर्ग भी कहते हैं और इसे विभक्ति चिन्ह भी कहते हैं। आज हमारा कारक टॉपिक पढ़ने का उद्देश्य है उन चिन्हों के बारे में जानकारी हासिल करना जो संज्ञा और सर्वनाम शब्दों के साथ प्रयुक्त होकर उनका बाकी शब्दों से संबंध स्थापित करते हैं। तो बच्चों, आओ अब हम जानते हैं कि कारक का प्रयोग क्या होता है और कारक एक्चुअल में होते क्या हैं। जो शब्द कर्ता, कर्म और क्रिया को आपस में जोड़ते हैं, यानी कि इन तीनों का आपस में जो शब्द संबंध जोड़ते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? कारक कहते हैं। तो बच्चों, आओ इसको हम एक उदाहरण के माध्यम से जानने का प्रयास करते हैं। तो, तो बच्चों, अब यहाँ हम देखते हैं इस उदाहरण में कि राम यहाँ पर कर्ता है और कर्ता कार्य क्या कर रहा है? यहाँ पर कार्य हो रहा है मारने का, यानी कि राम द्वारा मारा जा रहा है। किसको मारा जा रहा है? रावण को मारा जा रहा है, यानी कि कर्ता द्वारा जो कार्य किया जा रहा है उसको हम क्रिया कहते हैं और क्रिया का प्रभाव जिस पर पड़ता है उसे हम कर्म कहते हैं। यानी कि यहाँ पर मारने का काम राम कर रहा है, यानी कि वो कर्ता है और कर्ता जो भी काम कर रहा है, क्रिया, उसका प्रभाव जिस पर पड़ता है वह होता है हमारा कर्म। तो अब हम ये जानेंगे कि इन सब शब्दों को आपस में जोड़ता कौन है, वो है हमारे ये कारक। यहाँ पर ने और को हमारे क्या है? कारक हैं। अब आप एक इसको हम पढ़कर देखेंगे कि राम ने रावण को मारा, ये एक उचित वाक्य है, संपूर्ण वाक्य है, यानी कि एक पूरा वाक्य है। अब हम देखेंगे राम रावण मारा, क्या ये वाक्य सही है? नहीं ना, यानी कि कारकों के बिना हम वाक्यों का निर्माण कर ही नहीं सकते हैं। यानी कि एक वाक्य को बनाने के लिए इन कारकों का होना अति आवश्यक है। इन कारकों के बिना हम इस वाक्य को पूर्ण कर ही नहीं सकते हैं। यानी कि वाक्य में अहम चीजें क्या होती हैं? कर्ता, कर्म और क्रिया, यानी कि इन तीनों को आपस में जोड़ने वाले जो शब्द होते हैं वही कारक कहलाते हैं। ऊपर हमने डायग्राम में क्या पढ़ा था?
यहाँ देखिए, हमने ऊपर डायग्राम में क्या देखा था? कर्ता, कर्म और क्रिया। जो शब्द कर्ता, कर्म और क्रिया को आपस में जोड़ते हैं या से संबंध जोड़ते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? कारक कहते हैं। तो बच्चों, हमने पिछले उदाहरण में क्या देखा कि वाक्य में ने और को जैसे कारक आए थे। अब hindi भाषा में केवल दो ही कारक नहीं है, ऐसे टोटल आठ कारक हैं, कुल आठ कारक हैं जिन्हें हम अब पढ़ते हैं। जैसे कि कारक और उनके विभक्ति चिन्ह, यानी कि हम कारक, ये है कारकों के नाम और ये उनके हैं चिन्ह। वाक्य में हमें, वाक्य में हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सा कारक है? जैसे कि कर्ता कारक, और उसकी पहचान है ने। जैसे कि आपने उदाहरण में क्या देखा था, राम ने रावण को मारा, यानी कि राम क्या था हमारा? कर्ता कारक था। कर्ता कारक के साथ ही ने शब्द का प्रयोग होगा, यानी कि उस जिसके साथ ने आएगा वह हमारा होगा कर्ता कारक। इसी प्रकार कर्म कारक, कर्म कारक के आगे को शब्द आएगा। जैसे कि हमने देखा था राम ने रावण को, कर्म क्या था हमारा? को था, और कर्म के साथ को शब्द आएगा। इसी प्रकार करण कारक से के द्वारा, संप्रदान कारक के लिए और को अपादान कारक से अलग होना। अब आप यहाँ देख रहे हैं कि करण कारक में भी से आ रहा है और अपादान कारक में भी से आ रहा है। तो हम इन दोनों की पहचान वाक्य में कैसे करेंगे, इसको हम आपको आगे डिटेल में बताएंगे कि यहाँ पर से किस प्रकार प्रयोग किया गया है और अपादान कारक में से किस प्रकार प्रयोग किया गया है। आगे देखिए, संबंध कारक का, के, की, रा, रे, री, अधिकरण कारक में और पर, संबोधन कारक हे, रे, अरे आदि। इस प्रकार कुल मिलाकर हमारे आठ कारक हैं जिनका प्रयोग हम वाक्यों में अलग-अलग रूप में करते हैं। तो आइए अब हम इसे विस्तार से जानेंगे और हर एक वाक्य का में इसका प्रयोग हम जानने का प्रयास करते हैं। अब अपनी उत्थान hindi व्याकरण पुस्तक का पेज नंबर 65 निकालें और 11 चैप्टर कारक निकालें, जिसे हम केस भी कहते हैं। आइए अब हम एक उदाहरण के माध्यम द्वारा कारक को जानने का प्रयास करते हैं। बच्चों, आप ऊपर चित्र को ध्यान से देखें और जैसे जैसे जो जो चित्र में हो रहा है वैसे वैसे ही हम, हम नीचे इन पंक्तियों में इसको पढ़ेंगे। बहेलिए ने पेड़ पर बैठे हुए पक्षी को तीर से मारा और खाने के लिए थैले में रखकर घर ले गया।
उसके बच्चों ने उसे थैलों से निकालकर और चूल्हे पर रख दिया। बच्चों की माँ ने उसे कहा, अरे, तूने यह क्या कर दिया? अब बच्चों, अब इन पंक्तियों में आए रंगीन शब्दों को ध्यान से देखें, जैसे कि ने, पर, को, से, के लिए, में, ने, से, पर, की, अरे। इन ध्यान से देखें कि इन रंगीन शब्दों के बिना क्या हम वाक्य लिख सकते हैं। अब आप एक बार इन रंगीन शब्दों के बिना इन वाक्यों को पढ़कर देखें। बहेलिए पेड़ बैठे हुए पक्षी तीर मारा और खाने थैले रख कर घर ले गया। उसके बच्चों उसे थैलों निकाला और चूल्हे रख दिया। बच्चों माँ ने उसे कहा, तूने यह क्या कर दिया? अब बच्चों, आपने पहली पंक्तियां भी सुनी थी, पहले वाक्य को सुना था और अब भी आपने ये देखा। क्या आपको अब वाला वाक्य सही लग रहा है या पहले वाला? बिल्कुल, अब हम जो बोल रहे हैं वो गलत है और बिना कारकों के अब हम इनको जब हम बोलेंगे तो यह उचित और संपूर्ण वाक्य नहीं होगा। ये रंगीन शब्द हमारे कारक शब्द हैं और इन कारकों के बिना हम वाक्य की संरचना कर ही नहीं सकते हैं। तो बच्चों, हमने उस उदाहरण के माध्यम से क्या देखा कि संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से क्रिया तथा वाक्य के अन्य शब्दों के साथ संबंध का पता चलता है उसे हम कारक कहते हैं। जैसे कि आपने उस उदाहरण में क्या देखा था, क्या देखा था कि ये जितने भी हमारे कारक शब्द हैं वो वाक्य में एक दूसरे के साथ संबंध ही तो बता रहे हैं और आपस में इनको जोड़कर रख रहे हैं। जैसे कि कर दिया, बहेलिए ने पेड़ पर पक्षी को तीर से मारा और खाने के लिए थैले में रखकर घर ले गया। हमने क्या देखा कि इनके बिना कोई भी वाक्य हम पूर्ण रूप से लिख सकते हैं नहीं ना। तो कारक क्या करते हैं, वाक्य में जितने भी आए हमारे क्रिया शब्द हैं, सर्वनाम शब्द हैं और संज्ञा शब्द हैं, इनको आपस में जोड़ कर रखते हैं और इन जो जोड़े हुए शब्द हैं इन्हीं को ही हम क्या कहते हैं, कारक कहते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि कारक के कुल आठ भेद होते हैं। आइए एक बार फिर से जानते हैं, फिर से पढ़ते हैं। कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक, संबंध कारक, अधिकरण कारक और संबोधन कारक। तो अब हम ध्यानपूर्वक सभी कारकों को विस्तार से पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हमारा कौन सा था? कर्ता कारक। कर्ता कारक क्रिया करने वाले को कर्ता कहते हैं।
कर्ता कारक से क्रिया के करने वाले का बोध होता है, जैसे कि रानी ने खाना खाया, सोनू पढ़ रहा है। रानी ने खाना खाया, यहाँ पर आपने देखा है कि खाना खाने का कार्य कौन कर रहा है? रानी कर रही है। तो काम क्या हो रहा है? खाना खाया जा रहा है, यानी कि क्रिया क्या है? खाना खाया जाना। और उसको कर कौन रहा है? रानी कर रही है। तो रानी के साथ कौन सा विभक्ति चिन्ह लगा? ने। तो यहाँ रानी करता है और ने हमारा कारक है, तो इसलिए इसको हम कहेंगे कर्ता कारक। रानी ने खाना खाया, यहाँ पर ने हमारा कौन सा हो गया? कर्ता कारक, क्योंकि ये हमारे कर्ता के साथ लगा है। सोनू पढ़ रहा है, यहाँ पर ने विभक्ति चिन्ह नहीं लगा, लेकिन फिर भी हमें यह जरूर पता चल रहा है कि पढ़ने का काम कौन कर रहा है? सोनू कर रहा है। तो यानी कि यह यहाँ पर क्रिया का प्रभाव किस पर पड़ रहा है? किस पर पड़ रहा है? कर्ता पर पड़ रहा है। तो इसलिए यह भी कर्ता कारक है। कई बार हमारे वाक्यों में ने का प्रयोग, ने कारक का प्रयोग नहीं होता, लेकिन फिर भी हमें यह पता चल जाता है कि यह कर्ता कारक है, क्योंकि क्रिया का प्रभाव किस पर पड़ रहा होता है? कर्ता पर, इसलिए यह हमारा कर्ता कारक है। अब है हमारा कर्म कारक। जिस संज्ञा शब्द पर क्रिया का फल पड़ता है उसे कर्म कारक कहते हैं। जैसे कि उदाहरण देखेंगे, रामू ने साइकिल चलाई, युद्धवीर पतंग उड़ा रहा है। अब हम यहाँ देखेंगे रामू ने साइकिल चलाई, रामू क्या है? कर्ता। साइकिल क्या है? कर्म। और चलाई क्या है? क्रिया। और ने यहाँ पर क्या है? कारक। अब हम देखेंगे कि क्रिया का फल रामू पर ना पड़कर कहाँ पड़ रहा है? कर्म पर पड़ रहा है। यानी कि रामू ने साइकिल को चलाया है, ठीक है, रामू ने चलाई, क्या चलाई? साइकिल चलाई। इसीलिए रामू ने क्रिया करता है और क्रिया का फल किस पर पड़ रहा है? कर्म पर पड़ रहा है। तो यहाँ पर कौन सा कारक हुआ? कर्म कारक। युद्धवीर पतंग उड़ा रहा है, यहाँ पर युद्धवीर क्या है? करता है, पतंग कर्म है, उड़ा रहा है क्रिया है। तो यहाँ पर कोई भी कारक नहीं लगा, फिर भी हम यहाँ पर कर्म की वजह से हमें यह पता चलेगा कि यह युद्धवीर ने पतंग को उड़ाया है, तो यहाँ पर कर्म कारक है।
अब है करण कारक। कर्ता जिस साधन या माध्यम से क्रिया करता है उसे करण कारक कहते हैं। उदाहरण देखेंगे, ज्योति ने पेंसिल से चित्र बनाया। यहाँ ज्योति क्या है? हमारी कर्ता है। पेंसिल से चित्र बनाया, चित्र क्या है? हमारा कर्म है, यानी कि काम क्या हो रहा है? चित्र बनाया जा रहा है। और बनाया यहाँ पर क्या है? क्रिया है। तो यहाँ पर पेंसिल से चित्र बनाया, तो यहाँ पर क्रिया का प्रभाव कहाँ पड़ रहा है? पेंसिल से, यानी कि माध्यम क्या है चित्र को बनाने का? यहाँ पर से, पेंसिल से, तो यहाँ हमारा आता है करण कारक, यानी कि कर्ता जिस माध्यम से वो काम को कर रहा होता है उसे हम कहते हैं करण कारक। यानी कि ज्योति ने पेंसिल से चित्र बनाया, तो यहाँ पर पेंसिल से चित्र बनाना क्या है? हमारा करण कारक है। यहाँ पर से जो है हमारा विभक्ति चिन्ह है, जहां पर से लग जाए वहां हमारा होता है करण कारक, यानी कि से का मतलब जिसके द्वारा, जिस माध्यम से हम उस कार्य को करते हैं। अगली उदाहरण देखेंगे, शिकारी ने हिरन को तीर से मारा। यहाँ पर शिकारी क्या है? हमारा काम को करने वाला। उसने क्या किया है? हिरन को मारा है, मारने का काम हुआ है। किससे मारा है? तीर से मारा गया है। तो यहाँ यह करण कारक का बोध करवा रहा है। तो बच्चों, अब हम पढ़ेंगे संप्रदान कारक। जिसके लिए क्रिया की जाती है वह संप्रदान कारक होता है। आइए देखते हैं उदाहरण के माध्यम से। बहन भाई के लिए राखी लाई, भाई ने बहन को उपहार दिया। यहाँ पर के लिए विभक्ति चिन्ह है, बहन करता है तो बहन ने भाई के लिए राखी लाया, यानी कि जो बहन है, यानी कि करता है, वो अपने भाई के लिए कार्य कर रही है, इसीलिए के लिए विभक्ति चिन्ह लगा है और यहाँ संप्रदान कारक है। भाई ने बहन को उपहार दिया, यहाँ पर भाई जो है वो कर्ता कारक है, तो भाई ने अपने बहन को उपहार दिया, यानी कि भाई ने बहन के लिए काम किया, तो यहाँ पर भी क्या है? संप्रदान कारक है। प्रस्तुत वाक्य में भाई बहन के लिए और बहन भाई के लिए कार्य करता है, तो यहाँ पर संप्रदान कारक है।
अपादान कारक। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से एक वस्तु का दूसरी वस्तु से अलग होने का बोध होता है, उसे अपादान कारक कहते हैं। जैसे कि उदाहरण देखेंगे, गिलास मेज से गिर गया, माँ ने बटुए से पैसे निकाले। अब हम यहाँ देखेंगे कि गिलास मेज से गिर गया, यहाँ पर गिलास जो है वो मेज से क्या हो रहा है, अलग हो रहा है, यानी कि दो चीजें आपस से क्या हो रही हैं, अलग हो रही हैं, इसीलिए यहाँ पर अपादान कारक हुआ। माँ ने बटुए से पैसे निकाले, यहाँ पर माँ ने बटुए से पैसे निकाले, यहाँ पर पैसे जो हैं वो बटुए से क्या हो रहे हैं, अलग हो रहे हैं। पहले पैसे जो थे बटुए के साथ थे, लेकिन अब उसमें से निकल गए हैं क्योंकि माँ ने उसको निकाल लिया है। अब पैसे जो हैं वो बटुए से अलग हो गए हैं। तो यहाँ पर जो से विभक्ति चिन्ह लगा है वो अपादान कारक है। हमने पिछले उदाहरण में भी देखा था, करण कारक में भी से शब्द का प्रयोग हुआ था, लेकिन वहां पर जो से है वो किसी चीज के द्वारा काम करने की बात की गई है, यानी कि ज्योति ने पेंसिल से चित्र बनाया, हमने यही पढ़ा था ना, तो वहां पर भी से शब्द का प्रयोग हुआ है और यहाँ पर भी से जो है विभक्ति लगी हुई है। दोनों से एक समान लिखे गए हैं, परंतु दोनों के जो अर्थ हैं वो बिल्कुल भिन्न हैं। तो यहाँ पर जो से विभक्ति लगी है उसका अर्थ है कि किसी चीज से अलग होना, यानी कि दो चीजों को आपस से अलग कराना, उसको हम क्या कहते हैं, अपादान कारक। अब हम जानेंगे संबंध कारक के बारे में। जैसे कि इसके नाम से ही पता चलता है कि कहीं ना कहीं दो चीजों के बीच में संबंध बताया जा रहा है, यानी कि संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से वस्तुओं या व्यक्तियों में संबंध का पता चले उसे हम क्या कहते हैं, संबंध कारक कहते हैं। जैसे कि उदाहरण देखेंगे, यह मेरा घर है, यह मेरा घर है, यानी कि घर में और मेरे में, यहाँ पर जो ये लड़का है और इस घर का आपस में संबंध बताया जा रहा है कि यह जो घर है इस लड़के का है। आपस में लड़के का और इस घर का आपस में गहरा संबंध बताया गया है। वह तरुण का विद्यालय है, यहाँ पर तरुण जो है संज्ञा है, का विद्यालय है। यहाँ पर जो तरुण का संबंध किससे बताया गया है, इस विद्यालय से बताया गया है, यानी कि तरुण का इस विद्यालय से संबंध है। उपयुक्त वाक्यों में मेरा का संबंध घर से तथा तरुण का संबंध विद्यालय से होने के कारण संबंध कारक है। मेरे तथा तरुण के साथ का विभक्ति का प्रयोग हुआ है, इसीलिए यहाँ पर संबंध कारक। तो बच्चों, आज के सेशन में हमने क्या जाना? कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक और संबंध कारक। कारक के अन्य भेदों को हम अब अगले सेशन में पढ़ेंगे। तब तक के लिए गुड बाय।